हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कवक या फिर जिसे इंग्लिश में कहा जाता है फंगस। आज हम इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। आप वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी तरह से समझ आए। तो चलिए वीडियो की अब हम यहाँ शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ जानेंगे आखिरकार जो फफूंद या फिर जिसे कवक भी कहा जाता है वो होते क्या हैं। तो यहाँ पे कवक या फिर फंगस जीवों का एक विशाल समुदाय है जिसे साधारणतया वनस्पतियों में वर्गीकृत किया जाता है। कवक अध्ययन के विज्ञान को कवक विज्ञान या फिर माइकोलॉजी कहा जाता है। यदि आप कवक या फिर जो फंगस होते हैं उसके विषय में स्टडी करें, अध्ययन करें, तो इसे हम एक अलग ही वर्ग में विज्ञान में इसे जानते हैं जिसे कहा जाता है कवक विज्ञान। आप यहाँ पे फफूंद का यहाँ एग्जाम्पल देखेंगे कुछ हम। फफूंद यहाँ पे गूंथे हुए आटे से पाव रोटी बनाने में सहायक एक कोशिकीय खमीर। आप जो ब्रेड मार्केट से लाते हैं या फिर जिसे पाव रोटी कहा जाता है हिंदी में, उसे बनाने के लिए खमीर या फिर फफूंद का उपयोग किया जाता है और इसमें जो ईस्ट नामक कवक है उसका उपयोग किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हम एक दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं, बासी रोटियों पर रुई की भांति उगता फफूंद। आप घर में रोटियाँ कुछ दिन के लिए ऐसे छोड़ दें खुले में तो आप पाएंगे कि कुछ दिन बाद उसकी ऊपरी सतह पर काले धब्बे दिखाई देने लगते हैं, छोटे-छोटे रुई के समान। वो कवक होते हैं जो कुछ दिन बाद रोटी को क्या कर देते हैं, खराब कर देते हैं पूरी तरह से। ये खाने योग्य या विषैली कुकुरमुत्ते या खुम्बिया। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे हैं जो हम मशरूम खाते हैं जिसकी सब्जियां बनाई जाती है, वे भी कवक का ही एक एग्जाम्पल है। आप इसे हिंदी में कुकुरमुत्ता कहा जाता है। ये विषैले और खाने योग्य दो टाइप से भी होते हैं। ये तो विषैली हो गई और जिसे हम खाते हैं अपने भोज्य पदार्थों में उपयोग करते हैं वे अच्छे होते हैं जो विषैले नहीं होते। तो ये आप एग्जाम्पल कुछ जान गए होंगे कि आखिरकार ये कवक जो है वो है क्या। अब हम यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। अब हम यहाँ देखेंगे कि जो कवक है या फिर फंगस है उनमें कौन-कौन सी मुख्य विशेषताएं होती हैं। तो यहाँ सबसे पहले कवक जीवों का एक विशाल समुदाय है।
आप यदि पृथ्वी में देखेंगे तो अधिकतर स्थान पर आप कवक या फिर फंगस पाएंगे, क्योंकि ये ईज़िली कहीं भी उग जाते हैं। नमी वाले स्थान पे, छाया वाले स्थान पे। अगर आपको कहीं छाया और नमी दिखाई दे तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे आपको ये फंगस मिल जाएगा। तो इस वर्ग के सदस्य पर्णहरिम रहित होते हैं। पर्णरहिम मतलब यहाँ होता है इंग्लिश में क्लोरोफिल। यदि क्लोरोफिल उपस्थित हो तो ये प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाने में समर्थ होते, परंतु इनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। आप पौधों को देखते हैं, पौधों की पत्तियां ग्रीन कलर की होती हैं क्योंकि उनमें पर्णहरिम पाया जाता है या फिर क्लोरोफिल पाया जाता है और वे अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। परंतु जो फंगस होते हैं उनमें पर्णहरिम नहीं पाया जाता, इसी कारण ये सूर्य द्वारा अपना भोजन नहीं बना सकते हैं। अपना भोजन सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं। ये अब अपना भोजन तो स्वयं बना नहीं सकते, तो इसीलिए जो दूसरे कार्बनिक मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं, जैसे सड़े गले पत्तियाँ हो गए, आपके मृत जीव हो गए, या फिर अपने आपके जो खाने की चीज़ें हैं उसके ऊपर ये उग कर ये कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज व काइटिन की बनी होती है। जो इनकी संरचना है, कोशिका इनकी है, उसकी जो सबसे बाहरी परत या फिर लेयर होती है जो कोशिका भित्ति कहलाती है, वो सेल्यूलोज या काइटिन की बनी होती है। इनका संसार में अपमार्जक के रूप में कार्य करना है। इनका जो मुख्य कार्य है, आप देखेंगे कि ये कार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं और ये कार्बनिक पदार्थों को धीरे-धीरे गलाकर इसे मिट्टी में मिला देते हैं, जिससे उस स्थान में जो गंदगी होती है वो वहाँ से समाप्त हो जाती है। तो इसे अपमार्जक के रूप में भी जाना जाता है। सभी सुकाय वनस्पतियाँ हैं। ये जो फंगस होते हैं वे सुकाय वनस्पतियाँ होते हैं, मतलब कि ये थैलोइड होते हैं, थैले के समान होती है। आप देखेंगे एक वृक्ष में तने, पत्तियां, जड़, ये सभी भाग आप अच्छे से देख सकते हैं, परंतु फंगस में ऐसा कोई विशेष भाग विभाजित नहीं होता है। ये थैले के समान दिखाई देते हैं। आप इन्हें यदि माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो ये विशेष उनकी जो संरचना है वो थैलोइड के समान दिखाई देंगे।
कवक में कायिक जनन खंडन, विखंडन या मुकुलन द्वारा होता है। तो इनका जो कायिक जनन है वो खंडन, विखंडन और मुकुलन होता है। अलैंगिक जनन बीजाणु द्वारा होता है। तो ये इनकी जो खास विशेषताएं थी वो हो गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ आगे देखेंगे वितरण या फिर इनका जो फैलाव है पृथ्वी में वो किस आधार पे होता है या किस अनुसार ये पाए जाते हैं। कवक की जातियों की संख्या लगभग 80 से नब्बे हज़ार तक की होती है। ये वायु तथा अन्य जीवों के शरीर के भीतर या उनके ऊपर भी पाए जाते हैं। वास्तव में विश्व के उन सभी स्थानों में कवक की उत्पत्ति हो सकती है जहां कहीं भी इन्हें कार्बनिक यौगिक की प्राप्ति हो सके। मैंने यहाँ बताया पहले ही कि जिस स्थान पर नमी, छाया या फिर कार्बनिक पदार्थ हो वहाँ पे आप कवक या फिर फंगस को आसानी से देख सकते हैं। तो ये थी इनके बारे में जो खास वितरण, ये किस प्रकार पाए जाते हैं। अब यहाँ हम मेन डिटेल में जानेंगे कि इनके जो टाइप्स होते हैं वे कितने हैं। यदि हम इनके प्रकार की बात करते हैं तो ये मेनली तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला यहाँ होता है मृतोपजीवी। मैं यहाँ सबसे पहले आपको तीनों का नाम बता देती हूँ, उसके बाद हम इसे एक एक कर डिटेल में जानेंगे। सबसे पहला हो गया मृतोपजीवी, ठीक है, और सेकंड है पराश्रयी, थर्ड है सहजीवी। तो ये तीन प्रकार हो गए, आप इसे याद रखिए। अब हम यहाँ आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले जानेंगे मृतोपजीवी के बारे में। इस प्रकार के कवक अपना भोजन सदैव सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं। आप नाम में देखेंगे मृतोपजीवी, तो यहाँ सबसे पहले आ रहा है मृत, मतलब मृत मरे हुए चीज़ों से अपना जो वो है भोज्य पदार्थ या फिर अपना जो न्यूट्रिशन है उसे ये प्राप्त करते हैं सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से। मृतोपजीवी कवक में आप एग्जाम्पल में राइजोपस देख सकते हैं, पेनिसिलियम देख सकते हैं और मोर्चेला देख सकते हैं। तो मृतोपजीवी मतलब मृत पदार्थ के ऊपर उगकर अपना न्यूट्रिशन प्राप्त करना। यहाँ सेकेंड हम बात करेंगे पराश्रवी। पराश्रवी, परा का अर्थ होता है दूसरे और श्रवी मतलब आश्रय में रहना। ये कवक अपना भोजन जंतुओं एवं पौधों के जीवित ऊतकों से प्राप्त करते हैं। पहले जो थे वे क्या करते थे, मृत कार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते थे, परंतु ये जो पराश्रवी कवक होते हैं वे जो जीवित जीव होते हैं या फिर पौधे होते हैं उनके ऊपर ये उग जाते हैं और वहाँ से ये अपना जो भोजन है वो प्राप्त करते हैं। जीवित पौधे या फिर पेड़ में आप देखेंगे कि कुछ फंगस उगे हुए होते हैं, तो ये पराश्रयी के अंतर्गत आएंगे। इसका एग्जाम्पल है पाक्सिनिया और ऑस्टिलागो। थर्ड यहाँ पे टाइप्स है सहजीवी। सह मतलब साथ में और जीवी मतलब जीना। कुछ यहाँ पे कवक ऐसे होते हैं जो साथ में दूसरे जीव के साथ जीवन यापन करते हैं। ये कवक दूसरे पौधों के साथ उगते हैं तथा एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। ये दूसरे जीव के साथ उगेंगे और उनके साथ ये क्या करेंगे, जीवन यापन करेंगे और वे एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लाइकेन। लाइकेन एक कवक है जो कि एक शैवाल के साथ उगता है और दोनों एक दूसरे को न्यूट्रिशन पहुंचाते हैं, एक दूसरे को सहायता करते हैं भोजन बनाने में और अपना जो जीवन यापन है वो पूरी करते हैं। तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सहजीवी का लाइकेन। अब यहाँ पे इनके जो आर्थिक महत्व है, हमें जो कवक है उनसे कौन-कौन से फायदे हमें हो सकते हैं इसके बारे में देख लेते हैं। ये अपमार्जक के रूप में, ये हम पहले ही जान चुके हैं कि ये कार्बनिक पदार्थों से भोजन प्राप्त करते हैं, जिसके चलते जो कार्बनिक पदार्थ हैं वहाँ पे समाप्त हो जाते हैं और पृथ्वी में लगातार उनकी जो संख्या है वो कम होती जाती है। मतलब ये जो मृत चीज़ हैं, कार्बनिक पदार्थ हैं, उसे पृथ्वी में बढ़ने नहीं देते हैं, जिसके चलते पृथ्वी में ये एक संतुलन बना हुआ रहता है। सेकंड है सब्जी बनाने में। हम जो मशरूम खाते हैं, शुरू में ही मैंने यहाँ बात किया था कि मशरूम की सब्जी या फिर दूसरे मशरूम जो है कुछ खाने की चीज़ों में यूज किया जाता है, उसका इसमें महत्व है। इसकी यदि सब्जी बनाने वाले कवक की बात करें तो है रोमेरिया, कलेवेसिया और एगेरिक्स। पृथ्वी में कई ऐसे कवक पाए जाते हैं जो कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं तथा भूमि की उर्वरता को बढ़ाते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट यदि आर्थिक महत्व या कवक से फायदे की बात करें तो कुछ कवकों का उपयोग पनीर बनाने में उपयोग किया जाता है, जैसे कैस्परजिलस इसका एग्जाम्पल होगा। बेकरी उद्योग में उदाहरण, हमने पहले ही चर्चा कर ली कि जो डबल रोटी या फिर जो ब्रेड बनाई जाती है उसमें ईस्ट का उपयोग किया जाता है। दवाई बनाने में कई कवक हैं जो हमें मेडिसिन बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। कई कवकों का हम उपयोग करके दवाई बनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे पेनिसिलिन, कोरोलोमाइसिन, नियोमाइसिन इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट यदि बात करें आर्थिक महत्व तो एंजाइम प्राप्त करने में कई कवक ऐसे होते हैं जिनसे हम एंजाइम प्राप्त करते हैं और उसका उपयोग किया जाता है। कई कवक ऐसे होते हैं जो कीटों को नष्ट करने में सहायक होते हैं। ये उनके ऊपर उग जाते हैं और धीरे-धीरे ये क्या करते हैं, उन्हें नष्ट कर देते हैं, जो कि हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। यदि वो हमारे फसल को बर्बाद कर रहे हों तो ये हम जो कवक है उनका इस्तेमाल इन कीटों को समाप्त करने के लिए कर सकते हैं। अब हम यहाँ नेक्स्ट बात करेंगे कि हानि, कौन-कौन सी हानियाँ हैं जो कवकों से हो सकती हैं। लाभ तो बहुत सारे हैं पर इनसे हानियाँ भी बहुत सारी होती हैं। सबसे पहले है जहरीले कवक से प्राणियों को हानि। कई प्रकार के कवक ऐसे होते हैं जो जहरीले होते हैं, जिसे यदि सेवन कर लिया जाए जीव जंतुओं द्वारा तो वो खतरनाक हो सकता है उनके लिए। कई बार लोगों की इससे मृत्यु भी हो जाती है। भोज्य पदार्थों में उग कर उनको नष्ट करते हैं। आप यहाँ पे फिर से ये एग्जाम्पल आ गया कि घर में कई ऐसे चीज़ें होती हैं जिसे हम खुले में कुछ दिन छोड़ दें तो उसके ऊपर ये क्या हो जाते हैं, उग जाते हैं कवक, और वे उसे नष्ट कर देते हैं जिसे हम उसे पुनः नहीं खा सकते। पौधों व फसलों में रोग, कई प्रकार की ऐसी जो वो हैं कवक हैं जो पौधों और फसलों में रोग उत्पन्न करते हैं और हमारे जो फसल हैं उसे बर्बाद करते हैं। तो ये था हमारा वीडियो कवक या फिर फंगस के ऊपर। यदि आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you for watching.